जय हिंद। दोस्तों, आज हम हिंदी साहित्य की बात करेंगे और हिंदी साहित्य में भी राष्ट्र कवि दिनकर की बात करेंगे। आखिर क्या दिनकर जी के संपूर्ण काव्य संग्रह को टिप्स पर किया जा सकता है? तो मैं कहूँगा बिल्कुल किया जा सकता है। पूरे भारत का यह पहला कोचिंग सेंटर है जो आपको रिजल्ट की स्टाम्प पेपर पर लिखित गारंटी देती है। जब तक रिजल्ट ना हो जाए आपको क्लास मिलेगी। तो दोस्तों, दिनकर के काव्य संग्रह को आज मैं सेकंडों में टिप्स पर आपको करवाऊंगा। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि प्रण भंग रेणुका हुंकार रसवंती। तो सिंपल कोडिंग करेंगे। दिनकर जी का जन्म जो है 1908 में हुआ था, गलती से नौ लिखा गया, 1908 में हुआ था। तो मतलब दिन में आठ घंटे काम करके अपने प्रण को भंग करती है रेणुका। समझिएगा, दिन में आठ घंटे काम करके अपने प्रण को भंग करती है रेणुका और प्रण भंग करके भांग खाकर हुंकार मारती है। प्रण भंग करती है और भांग खा लेती है और भांग खा के हुंकार मारती है। घर हुंकार बनती मारती है रसवंती बनकर। फिर से समझना, शुरू में आपको पकड़ बनाना है कि जो दिनकर जी का जन्म 1908 में हुआ है, तो दिन में जन्म आठ में हुआ है, तो कोड भी लेना, दिन में आठ घंटे काम करके अपने प्रण को भंग करके भांग खाती है रेणुका। क्या खाती है? भांग खाती है रेणुका। फिर वो हुंकार मारने लगती है रसबंती बनकर, हुंकार मारने लगती है रसबंती बनकर। समझना एक बार और, दिन में आठ घंटे काम करने के बाद अपने प्रण को भंग करके भांग खाती है रेणुका, हुंकार मारने लगती है रसबंती बनकर। घर जो है कुरुक्षेत्र बन जाता है और समधन बापू को फोन लगाती है। हेलो कौन? समधन बापू को फोन लगाती है कि तेरी बिटिया भांग खा के पड़ी है। तो समधन बापू को फोन लगाती है और बापू इतिहास के आंसू रोते हैं और धूप और धुआं खोजते हैं। बापू इतिहास के आंसू रोते हैं, धूप और धुआं खोजते हैं। और पड़ोसी कहता है और इसे दिल्ली भेजो, मिर्च का मजा दिल्ली। पड़ोसी कहते कि और मजा लेते हुए इसे दिल्ली भेजो, तो मिर्च का मजा दिल्ली। फिर से समझना, एकदम आसान कोडिंग है और इस जन्म में आप नहीं भूलोगे। तो दिन में आठ घंटे काम करके अपने प्रण को भंग करके भाँग खाती है कौन? रेणुका। भाँग खा के हुंकार मारने लगती है, घर कुरुक्षेत्र बन जाता है। समधन बापू को फोन लगाती है और बापू इतिहास के आँसू रोता है और पड़ोसी कहता मिर्च का मजा लो दिल्ली में। पड़ोसी क्या कहता है? मिर्च का मजा लो दिल्ली में। पहला सेक्शन खत्म। अब इसी रेणुका की सहेली है रश्मि रथी, जो बावन की है। रश्मि रथी नीम के पत्ते पर बैठ जाती है। इन्हीं की सहेली है रश्मि रथी दोस्तों, जो नीम के पत्ते पर बैठ जाती है और सोचती है कि नील कुसुम का ब्याह सूरज से करवा दे, अगर ब्याह नहीं करवा सके तो चक्कर ही चलवा दे और कभी श्री को बुला के सीपी और शंख बजा दे। फिर से समझना, इन्हीं रेणुका की सहेली है रश्मि रथी, जो नीम के पत्ते पर बैठ जाती है और सोचती है कि नील कुसुम का विवाह सूरज से करवा दे, नहीं करवा पाए तो चक्कर ही चलवा दे और कभी श्री को बुला करके सीपी और शंख बजा दे। दूसरा सेक्शन खत्म। तीसरे सेक्शन में इन्हीं का सहेली है इकसठ की उर्वशी। कोड लेना, इन्हीं की सहेली है उर्वशी, जो परशुराम की प्रतीक्षा करती है और जब परशुराम नहीं आते हैं तो श्राप देती है कि तू कोयला और कविता हो जा। इन्हीं की सहेली है उर्वशी, मेरी बात समझना, इन्हीं की सहेली है उर्वशी जो परशुराम की प्रतीक्षा करती है और जब परशुराम नहीं आता है तो श्राप देती है तू कोयला और कविता हो जा, और उसी कोयले से माटी तिलक करती है और आत्मा के आँखों से देखते हुए कहती है हारे को हरिराम। आत्मा के आँखों से देखते हुए कहती है हारे को हरिनाम। याद हो गया? तो दोस्तों इस तरह से संपूर्ण साहित्य को आप मिनटों में, सेकंडों में टिप्स पर कर सकते हो। चाहे भारत का कोई भी एग्ज़ाम हिंदी साहित्य से दे रहे हो, हर एग्ज़ाम की हम स्टाम्प पेपर पर लिखत रिज़ल्ट की गारंटी देते हैं। चाहे आप नेट दे रहे हो, टीजीटी दे रहे हो, पीजीटी दे रहे हो, नवोदय दे रहे हो, केवीएस दे रहे हो, चाहे असिस्टेंट प्रोफेसर का पेपर दे रहे हो, हर एग्ज़ाम उसके बाद भी अगर असफल होते हो तो आप खुद जिम्मेदार हो। बहुत सारे युवाओं को मैं देखता हूँ कि वो अपनी करनी से आज असफल है। पूरे दुनिया को दोष देते रहते हैं वो, लेकिन खुद के अंदर नहीं झांकते हैं। तो अगर आप भी बार बार असफल नहीं होना चाहते हो तो एक बार फ्री वन वीक का क्लास लेकर देखो। अगर आपकी ज़िंदगी नहीं बदल गई तो क्लास छोड़ देना। धन्यवाद, जय हिंद।